नमस्कार, मेरा नाम प्रकाश है, आप Today Bihar News देख रहे हैं। बिहार विधानसभा चुनाव से पूर्व NDA में घमासान जारी है। इस बीच JDU और लोजपा के बीच के रिश्ते में दरार पड़ती जा रही है। अब JDU ने लोजपा को साफ-साफ कह दिया है कि उनका गठबंधन बिहार में लोजपा से नहीं है। सबसे बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं, JDU के प्रधान महासचिव KC Tyagi ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि चिराग पासवान अगर खुद को महागठबंधन का हिस्सा समझते हैं तो उनको बयानबाजी से बचनी चाहिए। और साथ ही KC Tyagi ने यह भी साफ कर दिया कि उनका गठबंधन लोजपा के साथ नहीं है। सबसे बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं, बिहार में NDA में बड़ी टूट की खबर हम आपको दे रहे हैं। चिराग पासवान को लेकर JDU ने अब साफ कर दिया है कि JDU का गठबंधन लोजपा के साथ नहीं है। JDU के प्रधान महासचिव KC Tyagi ने कहा है कि JDU का गठबंधन बीजेपी के साथ है। सबसे बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। देखिए, KC Tyagi ने भी कहा है कि 2005, 2010 और 2015 के चुनाव में जब हम जिस गठबंधन में चुनाव लड़े तो उस गठबंधन में लोजपा शामिल नहीं रही, और ऐसे में इस बार भी बिहार विधानसभा चुनाव में लोजपा से गठबंधन JDU का नहीं है। JDU के प्रधान महासचिव KC Tyagi ने साफ कर दिया है। सबसे बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं, जरा सुनिए KC Tyagi को क्या कुछ कह रहे हैं।
मुझको अच्छी तरह से स्मरण है कि <clears throat> कुछ घटनाओं के बाद कर्पूरी जी ने इन गरीब तबकों के लोगों को शस्त्र भी मुहैया कराने के लिए मुहिम चलाई थी। नीतीश कुमार जी उसी परंपरा के वाहक हैं। दलितों पर अत्याचार होता है, अति महादलितों की हत्याएं होती हैं, उनके परिवार को नौकरी दी जानी चाहिए, ऐसा उन्होंने सुझाव रखा है, जो स्वागत योग्य है। इसकी आलोचना करना, इसको लागू होने से पहले ही सबोटाज करना, तो ये तो अच्छी बात नहीं। सारा दुनिया जानती है कि नीतीश कुमार जी ने पिछड़ों के लिए, फिर अति पिछड़ों के लिए ग्रुप बना करके, उसके बाद फिर दलितों के लिए और महादलितों के लिए अलग से कैटलाइज करके उन्होंने किस किस तरीके से उनका सशक्तिकरण किया। चुनाव का वक्त है तो चुनाव के वक्त ऐसे सवाल भी क्यों उठाने चाहिए अपने मित्र लोगों को। और तभी से मैं इसका प्रधान महासचिव रहा हूं, चाहे जॉर्ज फर्नांडीज इसके अध्यक्ष थे, फिर शरद यादव जी थे और नीतीश कुमार जी थे। उससे पहले चाहे वीपी सिंह जी थे और चाहे एस आर बोम्मई साहब थे।
Janata Dal U led by Sharad Yadav, led by Nitish Kumar और लेड बाई जॉर्ज फर्नांडीज, उनका रामविलास जी की एलजेपी से या अब श्री चिराग पासवान जी की एलजेपी से कभी कोई चुनावी समझौता नहीं रहा। 2005 में रामविलास जी अलग हमसे चुनाव लड़े, 2010 में वो हमसे अलग चुनाव लड़े, 2015 में वो हमसे अलग चुनाव लड़े और 2019 में वो अलग चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। तो बिहार NDA के वो हिस्सा हैं, ऐसा कभी भी JDU बीजेपी के बीच में कोई इस तरह का दस्तावेज मौजूद नहीं है। लिहाजा वो स्वयं ही अपने आप को बिहार NDA से अलग रखते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी जो हमारी मित्र पार्टी है, उनका और हमारा अलायंस है और वो लंबे समय से है। लोकसभा में तो ये 98, 1988 से शुरू हो गया था। रामविलास जी उस समय भी, उस समय भी NDA में नहीं थे जब जॉर्ज फर्नांडीज और नीतीश कुमार 1998 में लालू जी के खिलाफ लड़े थे, अटल जी।
ये गठबंधन में बड़ी टूट की खबर हम आपको दे रहे हैं। NDA गठबंधन में अब दरार पड़ती जा रही है JDU और लोजपा के रिश्तों के बीच। अब दूरियाँ खुलकर सामने आने लगी है। देखिए, चिराग पासवान जो कि लगातार नीतीश कुमार के कार्यशैली पर सवाल उठाते रहे, लगातार नीतीश कुमार के बयानों का जवाब भी देते रहे और इतना ही नहीं, नीतीश कुमार ने जब दलित कार्ड खेला तब उस पर भी चिराग पासवान ने सवाल उठा दिया। और ऐसे में अब साफ कर दिया है जनता दल यूनाइटेड ने कि उनका वास्ता नहीं है चिराग पासवान और उनकी पार्टी लोजपा के साथ। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि चिराग पासवान ने कल जब बिहार संसदीय बोर्ड की बैठक की तब उन्होंने स्पष्ट कर दिया, साफ-साफ कहें तो आदेश दिया कि बिहार विधानसभा चुनाव में लोजपा 143 सीटों पर अपने प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतारने की तैयारी में है और सूची भी मांगी है बिहार संसदीय बोर्ड से लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने। ऐसे में समझा जा सकता है कि दूरियाँ किस तरीके से बढ़ती जा रही है NDA गठबंधन में। फिलहाल Today Bihar News के साथ आप बने रहे। बिहार चुनाव से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर आप तक सबसे पहले हम दे रहे हैं। धन्यवाद।